नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, Pardesi Flight पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, संयुक्त अरब अमीरात में जो भारतीय फंसे हुए हैं, जो भी कुवैत और सऊदी अरब जाना चाहते थे और तीन फरवरी की पाबंदी के बाद अब भी संयुक्त अरब अमीरात में फंसे हुए हैं और सऊदी अरब या कुवैत नहीं जा पा रहे हैं पाबंदी की वजह से, उनको सलाह देने का सिलसिला जारी है। पहले सलाह दी गई भारतीय एम्बेसी अबू धाबी की तरफ से कि जो भी लोग इस समय फंसे हुए हैं संयुक्त अरब अमीरात में, वो इंडिया वापस लौट जाएं। फिर इसके बाद एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से भारतीय एम्बेसी की बात को ट्वीट करके दोहराई गई और तो और एयर इंडिया एक्सप्रेस ने वापस इंडिया लौटने के लिए सस्ते टिकट की पेशकश भी कर दी। संयुक्त अरब अमीरात में फंसे भारतीयों को सलाह देने वालों की लिस्ट में एक और नाम जुड़ गया है, भारतीय विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन का। जी हाँ, भारतीय विदेश राज्य मंत्री यानी जो इस समय विदेश मंत्री एस जयशंकर, उनके सहयोगी यानी कैबिनेट मिनिस्टर एस जयशंकर के सहयोगी विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन, उन्होंने ट्वीट करके कुछ सलाह दी है। दोस्तों, पहले वो देख लेते हैं कि उन्होंने क्या कुछ कहा है संयुक्त अरब अमीरात में फंसे हुए भारतीयों के बारे में। भारतीय विदेश राज्य मंत्री V Muraleedharan ministry of external affairs के द्वारा क्या कुछ कहा गया है ट्वीट में, दोस्तों पहले वो पढ़ लेते हैं। Stranded Indian nationals on their way to Saudi Arabia and Kuwait via UAE who may require assistance for repatriation to India are advised to contact our consulate in Dubai or embassy at Abu Dhabi. यानी संयुक्त अरब अमीरात के रास्ते जो भी लोग सऊदी अरब और कुवैत जाना चाहते थे और इस समय फंसे हुए हैं संयुक्त अरब अमीरात में, उनको वापस इंडिया लौटने में सहायता की आवश्यकता हो सकती है, मदद की ज़रूरत हो सकती है। तो जिन्हें मदद की दरकार है, जिन्हें मदद चाहिए वापस इंडिया लौटने में, वो भारतीय काउंसुलेट दुबई संपर्क कर सकते हैं या भारतीय एम्बेसी अबू धाबी में संपर्क कर सकते हैं। उनको ये सलाह दी जाती है, एडवाइस दी जाती है कि जिनको कहीं कोई दिक्कत है वापस इंडिया लौटने में, तो वो भारतीय एम्बेसी अबू धाबी में या काउंसलेट दुबई में संपर्क कर सकते हैं किसी भी तरह की सहायता के लिए, इंडिया लौटने के लिए, ना कि सऊदी अरब या कुवैत जाने के लिए, क्योंकि सऊदी अरब और कुवैत ने पाबंदी लगा रखी है। तो इंडिया जिनको भी वापस लौटना है, उनको किसी भी तरह की मदद की दरकार है तो वो भारतीय दूतावास से संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये सलाह दी गई है भारतीय विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन के द्वारा। आज ये सलाह दी गई है कि कहीं कोई दिक्कत हो रही है इंडिया लौटने में तो आप मदद मांग सकते हैं। तो दोस्तों, ये सलाह दी गई है। अब क्या कहा जाए इस सलाह के बारे में, सलाह की भरमार है, जबकि यहाँ पर होना तो ये चाहिए था, कहना तो ये चाहिए था कि सरकार आपकी पूरी मदद कर रही है, जो भी लोग फंसे हुए हैं उनको सऊदी अरब और कुवैत भेजने के लिए पाबंदी के बावजूद सरकार बातचीत कर रही है, कोई ना कोई रास्ता निकाल रही है उन्हें सऊदी अरब या कुवैत भेजने के लिए। हुकूमत बात कर रही है, सरकार बात कर रही है, दोनों देशों के बीच में बातचीत हो रही है कि पाबंदी के बावजूद किस तरह से जो नागरिक सऊदी अरब जाना चाहते हैं भारत के या कुवैत जाना चाहते हैं, उनको कैसे पहुंचाया जाए। अब इतनी सलाह के बाद दोस्तों मुझे सनी देओल का एक डायलॉग याद आ गया, जो वो दामिनी फिल्म में देते हैं कि तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। जज साहब, इस अदालत में सिर्फ तारीख पे तारीख मिली है, लेकिन इंसाफ नहीं मिला है। ठीक इसी तरीके से सलाह पे सलाह, सलाह पे सलाह, सलाह पे सलाह, लेकिन कोई सहायता नहीं मिली है। संयुक्त अरब अमीरात में फंसे हुए भारतीयों की सच्ची मदद यही होगी कि सऊदी हुकूमत से और कुवैत की हुकूमत से बात की जाए, जल्द से जल्द इस मसले को हल कर लिया जाए, क्योंकि पाबंदी काफ़ी लंबी हो चुकी है, लगभग दो हफ्ते होने को हैं और अब ज़्यादा रुकना संभव नहीं है। तो सरकार को चाहिए फंसे हुए लोगों को कैसे भी करके सऊदी अरब और कुवैत भेजा जाए। जो भी बन पड़ता है सरकार से, वो सरकार प्रयास करे, वो कदम उठ-, सरकार उठाए, क्योंकि उनका सऊदी अरब या कुवैत जाना बहुत ही अहम है। पिछले एक साल से लगभग वो बैठे हुए थे घर पे और बहुत ही मुश्किल मेहनत से, मशक्क़त से पैसा इकट्ठा करके दुबई क्वारंटीन पर गए हुए हैं, इसलिए उनका सऊदी या कुवैत जाना बहुत ही अहम है। सरकार को इस पर ज़रूर पहल करनी चाहिए उन्हें सऊदी और कुवैत भेजने के लिए। बहरहाल दोस्तों, अभी सऊदी हुकूमत की तरफ से फ़्लाइट शुरू करने को लेकर कोई ऐलान नहीं हुआ है। बहरहाल जैसे ही कोई अपडेट आती है, छोटी या बड़ी कोई भी अपडेट आती है, या सऊदी हुकूमत की तरफ से फ़्लाइट को लेकर, पाबंदी को लेकर कोई भी ऐलान किया जाता है, आपको ज़रूर बताया जाएगा, आप तक ज़रूर अपडेट दी जाएगी। इसके लिए दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।